जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Territorial Army भर्ती के बारे में, यानी कि TA Army भर्ती के बारे में। आप में से काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि TA Army का रैली कब से शुरू किया जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो इसका लास्ट वैकेंसी था 2019 में आया था, लेकिन 2019 के बाद अभी तक कोई भी भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे इसकी कंप्लीट जानकारी, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और इसकी रैली कब से शुरू किया जाएगा, ये भी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले इस भर्ती की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो आप सभी को बता दें जो इसमें टोटल पोस्ट आपका रहने वाला है 4500 प्लस आपको पोस्ट देखने को मिलेगा। हालांकि इसका पोस्ट जो है कहीं पर भी मेंशन नहीं किया जाता है कि इसमें कितने पोस्ट है, लेकिन अप्रॉक्स आपको बता रहे हैं कि 4500 प्लस आपको इसमें वैकेंसी देखने को मिल सकता है, यानी कि इतने स्टूडेंट का सिलेक्शन इसमें किया जा सकता है। इसमें वैकेंसी की बात करें तो constable, GD, tradesman and clerk post पर आपका ये भर्ती होने वाला है। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आपका 18 वर्ष मिनिमम होना चाहिए, यानी कि रैली में भाग लेने के लिए मिनिमम 18 वर्ष आपका एज होना चाहिए और मैक्सिमम 42 वर्ष तक रखा गया है। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगता है, क्योंकि यह एक डायरेक्ट रैली होता है, डायरेक्ट आपको रैली लोकेशन पर जाना पड़ता है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे अगर आप जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए जाना चाहते हैं तो केवल टेंथ पास होना चाहिए। वहीं अगर आप क्लर्क पोस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए। यहाँ पे वैकेंसी आपका जोन वाइज कराया जाता है, अलग अलग जोन की वैकेंसी अलग अलग डेट को होता है, यानी कि इसका जो रैली है जोन वाइज रैली इसका कंडक्ट कराया जाता है। तो जोन वन के अंतर्गत ये सभी स्टेट है, जोन टू के अंतर्गत ये सभी स्टेट आते हैं। आप सभी वीडियो को रोक कर देख सकते हैं कौन से आप जोन्स के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे सभी आपको दिया गया है। जोन टू के अंतर्गत ये सभी स्टेट है, जोन थ्री के अंतर्गत ये सभी स्टेट और जोन फोर के अंतर्गत ये सभी स्टेट आपको देखने को मिलेंगे। इसमें पे स्केल आपका लेवल थ्री का मिलता है अठारह हज़ार सात सौ से ट्रेनिंग पीरियड में, उसके बाद धीरे धीरे इसमें पे स्केल बढ़ जाता है। यहाँ पर हाइट की बात करें तो आपका TA Army के अंतर्गत जो आपका हाइट मांगा जाता है 160 सेंटीमीटर अगर आपका हाइट है तो आप इसके लिए एलिजिबल है और मेल कैंडिडेट ही केवल इस भर्ती में भाग ले सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी नहीं होता है। चेस्ट की बात करें तो सतहत्तर से बिरासी सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन करना होगा, यानी कि फुलाना होगा। 1.6 किलोमीटर आपका रनिंग होगा और रनिंग जो है सेम इंडियन आर्मी के तरह ही होता है। इसमें पाँच मिनट तीस सेकेंड में अगर आप लगाते हैं तो आपको मार्क्स ज़्यादा दिए जाएंगे और वहीं मैक्सिमम टाइम की बात करें तो पाँच मिनट पैंतालीस सेकेंड तक आपको मैक्सिमम टाइम दिया जाता है। इसमें जो है आपका पुशअप भी दस मांगा जाता है। यहाँ पे बात करें भर्ती के अंतर्गत जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है, सिलेक्शन प्रोसेस में आपका पीटी पीएसटी सबसे पहले होगा, यानी कि सबसे पहले इसका रनिंग जो है आपका कंडक्ट कराया जाता है। उसके बाद मेडिकल होगा, रिटन होगा, डॉक्यूमेंट होगा और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा।
इसमें आप सभी को बता दें कि वैकेंसी के अंतर्गत जो आपका डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होता है वह टेंथ एंड ट्वेल्थ का जो है सर्टिफिकेट जो है आपको ले जाना होगा रैली लोकेशन पर। Domicile, caste, unmarried, date of birth certificate और आधार या पैन कार्ड, इनमें से कोई भी आप ले जा सकते हैं, और पासपोर्ट साइज फोटो, ये सभी डॉक्यूमेंट और एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी इसमें मांगा जाता है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें इस भर्ती की rally date के बारे में, जो आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि इसका रैली कब से शुरू किया जाएगा, तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ये Territorial Army का ऑफिशियली वेबसाइट है जहाँ पर इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे जो आपका लास्ट वैकेंसी आया था 2019 में आया था, यहाँ पे आप सभी पढ़ सकते हैं 2019 में इसका लास्ट वैकेंसी जारी किया गया था। लेकिन इसके बाद आप सभी यहाँ पर देखेंगे कि अभी तक इसके अलावा कोई भी दूसरा वैकेंसी जारी नहीं किया गया है। ना ही 2020 में इसका वैकेंसी आया और ना ही 2021 में आपका ये वैकेंसी देखने को मिला। तो यहाँ पे बात करें कि वैकेंसी आखिर इसका रैली कब से शुरू किया जाएगा, तो ये संभावना है जनवरी 2022 में जो है इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन इस वेबसाइट पर जारी होने की, यानी कि जनवरी 2022 से इसका रैली शुरू होने की पूरी संभावना है, क्योंकि वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका है और इस साल जो आपका भर्ती के अंतर्गत जो स्टूडेंट का सिलेक्शन किया जाएगा वो संख्या भी ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि दो साल से भर्ती नहीं हुआ है। तो इन दोनों साल का जो जितने भी पोस्ट खाली होंगे उन सभी पर जो है यहाँ पे सिलेक्शन कराया जाएगा। तो दोस्तों जनवरी 2022 में ये भर्ती आपका शुरू होने की पूरी संभावना है। आप सभी दिसंबर यानी कि इस साल तो ये वैकेंसी नहीं ही होगा, क्योंकि इस साल आपका ये नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है। जनवरी 2022 में आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है, लेकिन ये भी टेंटेटिव जानकारी आप सभी को बता रहे हैं, कंफर्म डिटेल्स नहीं है, क्योंकि इसका जो नोटिफिकेशन है जब तक इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर जारी नहीं किया जाता है तब तक कंफर्म कुछ भी नहीं बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे टेंटेटिव आप सभी को बता रहे हैं जनवरी 2022 तक शुरू होने की संभावना ये भर्ती है, यानी कि इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ सकता है। अगर जनवरी में इसका नोटिफिकेशन आता है तो मार्च 2021 तक इसका रैली अलग अलग जोन का जो है होने वाला है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे, TA Army को लेकर अभी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है और एक नोटिफिकेशन 16 दिसंबर से वायरल हो रहा था, 16 दिसंबर से रैली को लेकर, वो बिल्कुल फेक है, उस पर आप सभी जो है भरोसा ना करें, क्योंकि वो नोटिफिकेशन जो है किसी ने एडिट करके बनाया है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।